प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ विषय विज्ञान अध्याय दो सूक्ष्म जीव मित्र एवं शत्रु उड़ान कार्यपुस्तिका को हल करेंगे। तो शुरू करने से पहले जो बच्चे चैनल पर नए हैं, जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। तो पहला है, दूध को क्यों उबाला जाता है? खराब करने के लिए, खराब होने से बचाने के लिए। तो दूध को उबाला क्यों जाता है? खराब होने से बचाने के लिए। फलों तथा सब्जियों को फ्रिज में क्यों रखा जाता है? ज़्यादा समय तक ताज़ा रखा जा सके, जल्दी सड़ाने गलाने के लिए। तो ये गलत है, ये सही है। भटूरे तथा जलेबी बनाने के लिए मैदा को गूंथ कर रात भर क्यों रखा जाता है? खमीर पैदा होकर जलेबी भटूरे अच्छे बन जाते हैं, जलेबी व भटूरे अच्छे न बने तो ये गलत है, पहला सही है। मलेरिया रोग को फैलने से रोकने के लिए क्या सही कदम है? अपने आसपास कचरा फैलाना, अपने आसपास सफाई रखना, तो सफाई रखने वाला सही है, ये गलत है। आगे, किस प्रकार के भोजन में खाद्य विषाक्तता होने की संभावनाएं बढ़ जाती है? किस प्रकार का भोजन जल्दी खराब हो जाता है? ताज़ा बने भोजन से, रात भर के बासी भोजन से, तो रात भर का बासी भोजन खाद्य विषाक्तन जल्दी होगा। अचार में नमक व तेल काम करता है, जल्दी खराब करना ये गलत है। उसे अधिक समय तक सुरक्षित रखना परिरक्षक का काम करता है, तो ये सही है। ठीक है, आगे है सूक्ष्म जीवों की पहचान करें। तो यहाँ पर सूक्ष्म जीव ये अमीबा है, ये विषाणु है, वायरस है, और ये पैरामीशियम है, और ये ऊंट है, ये मनुष्य है, सूक्ष्म जीव नहीं है, ये वृक्ष है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको लिखना है। ऊपर दिए गए चित्रों को ध्यान रखना, आंख के इनके आधार पर नंगी आंखों से देखे जा सकते हैं, वो तो हो गया वृक्ष, मनुष्य और ऊंट हो गया। इसमें क्या आ जाएगा? अमीबा, पैरामीशियम और एक था विषाणु। क्या हो जाएगा? विषाणु, वायरस। तो आगे है सूक्ष्म जीव मित्र एवं शत्रु, दूध से दही का बनना, नीचे लिखें तो सूक्ष्म जीव दूध से दही का जो बनना है वो एक नंबर है। गर्मी में दूध का खराब होना या फटना वो दो नंबर इसमें आएगा। सर्दी जुकाम का होना वो भी इसमें आएगा। सूती वस्त्रों के लिए कपास उत्पादन इसमें आएगा। खाने के लिए अनाजों का उत्पादन वो इसमें आएगा। भोजन के रूप में मांस तो ये आएगा इसमें, और भोजन के रूप में मांस, दूध का उत्पादन भी इसमें आएगा छः नंबर। खाद प्रयोग के लिए अंडा उत्पादन तो ये सात नंबर भी जंतु वाले में आएगा। ठीक है, एक गतिविधि में चित्र देखकर उसके सही आकृति या आकार निम्न में से छांट कर लिखें। तो अमीबा का कोई आकार नहीं होता है, अनियमित आकृति, अनियमित आकृति।
ये अपना रूप बदलता रहता है। ये क्या है? चप्पल के चप्पल के तले जैसा। और ये आप देख सकते हो, ये सेवाल है, स्पाइरोगारा है, इसकी भी कोई आकृति नहीं है। ये विषाणु है, सॉरी ये विषाणु नहीं है, ये जीवाणु है। और जीवाणु जो है इसकी जो आकृति है वो छड़नुमा हो जाएगी, छड़नुमा छड़ के जैसा ही दिखाई दे रहा है। ये स्पाइरल भी होता है, स्पाइरल और छड़नुमा दोनों होते हैं। इसका भी कोई आकार नहीं होता, अनियमित है। और इसका आप देख सकते हैं मशरूम जो कवक है, इसका भी कोई आकार निश्चित नहीं होता, एक छतरी के समान होता है। आगे सूक्ष्म जीव उपयोग निशान वाले बच्चों की गतिविधि में आपको विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीव से होने वाले रोग व सूक्ष्म जीव के उपयोग को सहायक शब्दों के साथ उनके नाम के सामने खाली स्थान पर लिखना है। प्रोटोजोआ जो है, प्रोटोजोआ से होने वाले रोग लिखने, तो टाइफाइड जो होता है इसको मैं यहाँ पर नंबरिंग दे देता हूँ। टाइफाइड एवं क्षय रोग जो होता है वो प्रोटोजोआ से होता है। जीवाणु जो होता है, एक मिनट मैं गलत यहाँ पर थोड़ी सी गलती कर दी, एक मिनट। ये टाइफाइड एवं क्षय रोग नहीं, ये मलेरिया जो है वो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ से होता है, एक नंबर इसको लगेगा, ठीक है। और जीवाणु जो होता है उससे जो रोग होता है वो हमें बताना है, तो उसमें टाइफाइड और टीबी आ जाएगा, ये दो नंबर इसमें आ जाएगा, ठीक है। और नाइट्रोजन स्थिरीकरण का काम भी जीवाणु करते हैं, तो तीन नंबर लगाता हूँ, वो भी इसमें आ जाएगा। विषाणु से सर्दी जुकाम होते हैं, तो ये चार नंबर लगा देता हूँ, वो इसमें आ जाएगा सर्दी जुकाम वाला। दूध से दही का बनना ये भी जीवाणु की वजह से होता है, तो इसको मैं यहाँ पाँच नंबर दे दूँ, वो भी इसमें आ जाएगा। अतिसार जो होता है वो प्रोटोजोआ से होने वाला रोग है, तो इसमें आ जाएगा। और नील हरित शैवाल जो है नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करते हैं, तो तीन नंबर इसमें भी आ जाएगा। मादा एनाफिलीज जो होता है वो मलेरिया में होगा प्रोटोजोआ के कारण से, तो एक नंबर भी इसमें आ जाएगा। वैक्सीन क्या है, प्रतिरक्षीकरण का काम करते हैं, प्रतिरक्षीकरण का काम करते हैं। और लैक्टोबैसिलस जो होता है वो दूध को दही में बदलता है। तो बिल्कुल आसान है प्यारे बच्चों। आज हमने अध्याय दो किया उड़ान कार्यपुस्तिका का। तो आप इसको अच्छे से पढ़ें और कॉपी में नोट डाउन करें। धन्यवाद।